अब आईए हम बात करते हैं बारह राशियों की बारे में एक आज की बारह राशियां क्या कहती हैं कौन विदेश जाएगा, किसको आयात निर्यास से धन बिलेगा, कौन होटल खोलेगा कौन भारती परसाशनिक सेवा में जाएगा, कौन पुलिस की नुगरी करेगा कौन सेना में जाएगा, कौन अभियंता बनेगा, कौन विधिवेता बनेगा, कौन पत्रकारदा किस चत्र में जाएगा किसको आकल्ट साइंस में जाना है, कौन पाइलट बनेगा, सारी बात हम आपको बताएगे सौधानी का अबरतनी है उपाय क्या करना है? किस रंग के प्रियूग करने से आपको बड़ी सफलता मिलेगी? किस रंग का प्रियूग करने से आपको उन्नत हिोगी और आप महान उन्नत करेंगे? सौधानी के अबरत ने उपाय क्या करना है इस सारी बात बताऊंगा आई ये शुरुबात करते हैं मेश राशिशे जो मेश राशी की जातक है आज का दिन आपके लिए काफी अच्छा है जदि आपने कोई भी पृतोगी परिक्षा दे रखा है तो आज आपको सरकारी नोकरी मिलने का योग बन रहा है सरकार से लाब मिलेगा जो भी आपकी च्छाएं है पूर होने का समय चल रहा है धन धान के शत्र में किया गया प्रियास सार्थक होगा और आज अपने धन के ब्रिद्धी का योग बन रहा है नए बैपार करने का योग बन रहा है, विद्धार्थी कोई बिदेश में पढ़ने के लिए जाना चाहता है, चाहे मैनेजमेंट हो, चाहे आपने टेक्निकल एजूकेशन का हो, चाहे मेटिकल के फिल्ड में हो, चाहे लॉप के फिल्ड में या बैरिश्टर बनना चाहता है, उसके लिए आज का दिन बहुत अच्छा है, आप विदेश पढ़ाय लिखिल अच्छा कर सकते हैं, आज आपके जीवर्ण में चमतकारिक परिवर्तन होते हुए दिख रहा है, सौधानी के अबरत नहीं है, एकागर होकर अपने कारिशतर में लग जाए, ये समय नुकुलता लिए हुए है, उपाय क्या करना, सूर्य देव को जला विशेक करिए, अच्छा रहेगा, ओम गिरडी, सूर्य आयनमा, इसके साथ ही साथ सावन का पवित्र महीना चल रहा है, इसमें भगवान भोले नात को आप जल अर्फित करिए, एक लोटा जल, और भांग, धतूर, आ इस राशी की जातक हैं, उनकी लिए अकालकंड काफी महतपोर है, आपके दोरा किया गए पर्यास सफल होगा, पर्यासत कारों में अपार सफलता मिलेगी, लेखन कारे से धन मिलेगा, आपके पुस्तक पुरस्क्रित हो सकते हैं, आकल्ट साइंस में आपकी रुची बढ़े यात्रा तिर्थाटन देशाटन का योग बन रहा है, अध्यात्मिक भिकास होगा, और पांडित्य कर में रुची बढ़ेगी, मंदिर इत्यादी का निर्माण कर सकते हैं, सौधानिया क्या वरतने गुश से पनियंत्रा रखना आपके लिए अच्छा रहेगा, छुटी-छ नो हरी किस्टन बात करते हैं मिथू नाशी के, जो मिथू नाशी की जातक हैं, उनकी लिए आज का दिन काफी महतपूर है, आपकी समस्त महतवकांचाय पूर्ण होगी, आपको रुका हुआ धन प्राप्त होते हुए दिकरा है, आपके दोरा किया गया प्रयास सफल होगा, प्रयासत कारों में महान सफलता मिलेगी, परिवार में नहीं में अमान के आगमन से घर में खुश्यों का महल रहेगा, आज आपको पत्नी का सुख पराप्त होगा, दामपती जीओन अच्छा होगा, पत्नी का मेंटल, मारल, एमोशनल सपोल्ट मिलेगा, चतुर्दी कलाप आपसे आज आपका मन प्रफुलित रहेगा, माता-पिता का सहयोग मिलेगा, आपकी पुराने मित्र मिलेंगे जिससे मन आपका खुश रहेगा, नोकर इत्यादी का सुख मिलेगा, गाड़ी खरीच सकते हैं, नए प्रकार का भूमी भौन, किरिशयोग भूमी खरीदने का उसर मिलेगा, जेदी आपके घर में कोई अभिबाहित लड़का या लड़की है, तो उसकी साधी का सुख समाचार आपको प्राप्त होगा, सौधनी के अबरत नहीं है, पॉजिटिव सोच रखना आपके लिए अच्छा रहेगा, उपाय क्या करना हरा चारा गाय को खिलाना अच्छा रहेगा, भगवान भोले नात को गाय के दूद से अविशेक करिए, अच्छा रहेगा, रूदरी का पाठ करें, आपके लिए स्कार्ट हरेगेश, अब आई एम बात करते हैं करकराशी की, जो करकराशी की जातक हैं, आज आपको बड़ी सफलता प्राप्त होते हुए दिख रहा है, विद्धार्थों के लिए कालखंड काफी अच्छा है, इसमें आपके पढ़ाई, लिखाई, केरियर को ले करके, आप काफी अच्छा करेंगे, आपके जो विरोधी हैं, खडें तरकारी हैं, सब अपनी योजनाओं में बिफल रहेंगे, आपका अध्यात्मिक विकास होने का योग बन रहा है, नए प्रकार का कार करने का योग बन रहा है, प्रापल्टी तैट खरिश सकते हैं, उसकी सम् बात करेंगे, उसमें आपको अपार सफलता मिलते हुए दिख रहा है, सौधानिया क्या परतनी है, अपने आलशे का परत्याक करें, आपके लिए अच्छा रहेगा, उपाय क्या करना है, लाल वस्तरदान करें, और भगवान भोले नात को, क्या करें के बेल पत्र, भांग, शिवाय काते वे अर्पित करें, आपके लिए अच्छा रहेगा, सुबंक है आठ, सुबंक है किशरिया, लक मीटर है आठ, हरी बात करते हैं, शिंग राशी की, जो शिंग राशी की जातक है, आज आपको नए बैपार और बेवसाय से लाब मिलने का यूग बन रहा है, पर आपको साहतिक जगत से आएके साधन मिलेंगे, नियाले से दनलाब होगा, तिर्थे आत्रा का यूग बन रहा है, महत्मुर्ण कारी होते हुए दिख रहा है, बिरोधी परास्त होंगे, मन थोड़ा सा आपको उदिगन हो सकता है, सौधानी के अपरतनी है, कोई भी कारी करें, आपके लच्चा रहेगा, उपाय क्या करना, गरीबों को काना खिलना आपके लच्चा रहेगा, सुभं के पांच सुभरंग है, महरून कलर, लक्मीटर रहाट, हरे कृष्ण, बात करते हैं, कन्यराशी की, जो कन्यराशी की जातक हैं, आज आपको लेखन और साहित के चेतर से धन लाब मिलेगा, जिए शेयर और ट्रेडिंग में धन अर्चित करेंगे, तो उसमें आपको काफी लाब मिलेगा, मान सम्मान पत, परतिशना में बढ़ोतरी होगी, जमीन जायदात खरितने का उस्वर मिलेगा, संततियों का सुख मिलने की सम्होना बन रही है, ब आपको बिजिसरी मिलते हुए दिख रहा है, सौधानी के अबरतनी है, अपनी उर्जा का सही दिसा में परियोग करना आपके लिए अच्छा रहेगा, उपाय क्या करना है, भगवान भोले नाथ को, आज आप जला विशेक करिए, उनको भांग बेल पत्र, अर्पित करना आ भी लक मिटर है, नो, हरे कृष्णा, बात करते हैं, तुलराशी की, जो तुलराशी की जातक हैं, आज आपके मान सम्मान पत परतिश्णा में बढ़ोतरी होगी, रुजगार के शेतर से लाह मिलेगा, कई महत्पुर्ण कार होने की सम्होना बन रही है, आयात निर्यात का भ बढ़ा कर सकते हैं, जदि आप माइक्रो बाइलोजी में या बाय टेक्नोलाजी में कुछ करना चाहते हैं, रिशर्च जिताथ, तो उसमें आपको औसर मिलेगा, और मेडिकल के फिल्ड में कुछ बढ़ा कर सकते हैं, सौधानी के अबरत नहीं है, पॉजिटिव सोच रखे उपाय क्या करना हरा चारा गौसाला में गाय को खिला में और भगवान भूले नात के अरादना करना आपके लिए अच्छा रहेगा, सुभ हंके चार, सुभ रंगे सफेद, लग मीटर रहे आठ, हरी किस, बात करते हैं, ब्रिशिक राशी की जातक हैं, आज आपको धनलाब होने का युग बनडा है, सुभ और मांगली कार होने की संभावना बन रही है, कई महत्पूर कार होने से मन परसंद रहेगा, भाई भान का सुख प्राप्त होगा, और आज आप नए उद्योग इत्यात लगा सकते हैं, खिलाडियों के लिए कालकंड अच्छा है, माता पित और संभी का पत्ता अर्पित करें, ओम नमस्युवाय मंतर का जब करें, आपके लिए अच्छा रहेगा, तो आज आपको सौधानी ये बरतनी है, कि अगर आपको गुस्सा आता है, तो गुस्सा न करें, आपने को बैलेंस रखें, और गुस्से पर ये तरह रखें, नहीं करते हैं धनुराशी की, जो धनुराशी की जातक हैं, आज आपको ध्यान लगने के बहुत सेंसिटीव हैं, छोटी-छोटी बात पर इरिटेट हो जाते हैं, गुस्सा आपको बहुत दे जाता है, जो आपको नुकसान पहुचा सकते हैं, इसलिए गुस्से पर नियंद्रा भाग आपका साथ देगा नए प्रकार कारे करने का योग बन रहा है परश्यति अन्कूल है एकडमिक केरियर आपका बहुत अच्छा होगा पढ़ाय लिखाई से धन अरजित होगा केरियर के छेत्र में काफी अमूल चुल परिवर्टों होने की संभावना दिख रही है और आज आपको उपाय का करना है कपूर का देपक जला में और पीला पुष्प भगवान भोले नात को अरपित करें और ध्यान रखना की ये सामन का महिना है तो देवा देव महादेव को आप भांग दतूर एक लोटा जल ओम नमस शिवाय मंतर का जब करते हुए आप उनक पर सनी की साड़े साथी चलने के नाते आप कई परकार के परिशानियों में उल्जे हुए हैं तेजगत की गाड़ी नचलावें लेंदे न करें नए परकार का बैपार करने से बचे हैं और सुभें मांगले कारी होने का योग बन रहा है जमीन वाहन खरीदने का भी योग रोग और सत्र आपके परास्त होंगे वीरोती द्वास्त होंगे इस तरह के कई कारीओं से आपको लाप मिलेगा माता पिता का सुख मिलेगा भाईईयों का सुख मिलेगा परिवारी की सितिया आपकी शानदार होगी सौधानी का परतनी अतधिक बै करने से बच्चें उपाय क्या करना सरसो का तेल का दिपक जला में और आज देवाति देव महादेव को क्या करें कि आप उनको एक लोटा जल और ये बेलपत्र आक धतूर अरफित करियो रोब नमस शिवाय मंतर का जब करिये आपके लिए अच्छा रहेगा सुभंके 8, सुभंके 8, लग मीटर 8, हरेगी बात करते कुम्भराशी की जो कुम्भराशी की जातक हैं आज का दिन आपके लिए काफी अच्छा है लेकिन सनी की साड़ साती होने के नाते आप अपने को मांसिक रूप से इस्ट्रेस में महसूस करेंगे कई महत्पूर कार होने का योग बन रहा है भाई बहन को रोजी रोजगार के चितर में बड़ी सफलता मिलेगी और बैपार करने का उसर मिलेंगे खिलाडियों के लिए समय काफी अच्छा है खेल के चितर में आपका केरियर बढ़ेगा नए काम करने का योग बन रहा है माता पिता का सुख मिलेगा रियल स्टेट प्रापर्टी से दनलाथ मिलेगा सौधानी के अबरतनी है जल्दबाजी में नेड़ा लेने से बचें उपाय क्या करना है घी का दिपक जला में और भगवान भुले नाथ के अरादना करें सुब अंके छे सुब रंगे हरा लक मिटर साथ हरे किसमे अब हम बात करेंगे अंतिव राशी मीन की जो मीन राशी के जातक हैं आज आपको द्यान रखना की भावनाओं पर यह इंतरा रखने की जुरुत है भावेस में कोई भी काम न करें नहीं तो कार्याव बिगड़ सकता है बाणी से धनलाब कमाएंगे जितना किमती बाणी रहगोती किमती धन मिलेगा और किमती सला से धन अरजित करेंगे धनलाब मिलने के संभौोणा बन रही है माता-पिता का सुख मिलेगा कोई नई कहानी किताब लिख सकते हैं परिवारी किसके तिची होगी पत्णी को नोख्री मिलेगी दांपत्र जो नच्छा होगा घर में सुब और मांगली कार होने की भी संभावना बन रही है सौधानी के अबरतिन है समय का सुधुप्योग करना आपके लिए अच्छा रहेगा और आज आपको ध्यान रखना है कि उपाय क्या करना है पीला वस्तरदान करें और भकवान भोले नात को आप क्या करें कि भांग धतूर गंगाजल गाय का दोद मिलाके आप उनको अरपित करें और उम नमस शिवाय मंतर का कबसका में एक माला तिन माला जब करना आपके लिए अच्छा रहेगा सुबंग के तीन सुबंग है पीला लक मीटर है नो हरे कृष्ण अब आईए हम बात करते हैं आज के दिन जन्मे जातकों के बारे में आज इन दर्सकों का जन्म दिन है उनके जन्म दिन की बहुत बहुत बढ़ाई धेरो सुब कामना है आपका जन्म दिन सुब हो मंगल मै हो आप खुब प्रकत करिए आगे बढ़िए आपका अच्छतुर्दिक विकास हो आप पर फगवान भोले नाथ के किर्पाबर से हैपी बर्टे आप जिन दर्शों का जन्दिन है उनका मुलांक होता है तीन तो खासतोर से तीन, बारह, एकिस और तीस तिथी की जो जन्मी जातक होता है उनका मुलांक होता है तीन जो तीस शास्त्र में जो अंक का जो रहाश्यमई अंक है जो रहाश्यमई च्छत्र हैं अंकों का उसमें तीन नमबर का बड़ा महत होता है तीन नमबर का नेतर तो करने वाला देव गुरू ब्रहस्पत ही होता है देव गुरू ब्रहस्पत के नाते ऐसे लोग बड़े गंबीर होते हैं शर्राल होते हैं शाहज होते हैं और बड़े ही मददगार होते हैं जो इनके दिल में वही बाहर है जो बाहर है वही दिल में है इनके अंदर दिखावापन नहीं है ये एक अच्छे मित्र है लेकिन के पास एक अच्छे मित्र का अभाव रहता है इस तरह के लोग खाने पीने के सौखीन होते हैं अगर स्वादिश्ट भोजन मिल जाए तो अभ अबर्स आपके लिए लेखनकारी के लिए बहुत अच्छा है, प्रगत के लिए अच्छा है, कई महत्पूर्ण आथिहास्छी कारे करने के लिए अच्छा है, तो देखा जाते हैं यवर्स आपके लिए क और आप एक्षा रखना बंद करें जन्वरी फर्वरी मार्च अपरेल सुनु के चार महीने सांदार है यह आपके लिए गोल्डेन है इसमों तो तो प्रकत पिकास धन किस्थी अच्छी कई महत्पूर्ण कारे होने की समभावना बन रही है पुना आपका मैं जून जुलाई यह जो चार महीना मीड का है यह और अच्छा है गोल्डेन पीलेड है इसमें आपकी धन किसी तेच्छी की मजबुती आएगा और कुछ नए तरह के कारे होने की समभावना बन रही है पुना आपका जुलाई अगास सितंबर अक्टूबर नॉमबर दिसंबर यह उससे भी बेहतर है लेकिन विरोधी शक्री हो सकते हैं घर में थोड़ा सा किसी की हेल्थ को लेकर के चिंता हो सकती है तो कुल मिलाजुला के नेट सेल में देखा जाए तो यह बर्स आपके लिए अच्छा है और जो मुलंगतीन वाले हैं उनके लिए काफी अच्छा समय है आपको पूरे बर्स परेंद ओम नमो परमात्मने नमो हिश्मंत्र का जब करें माताल अश्विंजी के अरातना करें आप देखेंगे कि आपके घर में सुख सम्रिद्धी शांती एश्वरे धन लाभ होने की सम्भाना पढ़ रही है तो देखा जाता आपको अच्छुतिक विकास ह होगा अब आए हम बात करते हैं गुरु के नुष्खे की गुरु के नुष्खे में आज हम आपको बताएंगे कि आज है दिन रभीवार तो अपने हिंदू धर्म गरंतों में भारती चोटी शास्त्र में रभीवार का दिन बड़ा महत्पूर है रभीवार जो दिन का स्व और इसमें काफी अच्छा रह गए या वर्स आपके लिए धन-धान की सित्य अच्छी होगी और आपको आज मैं बताऊंगा कि क्या उपाय करें जिससे आपके रुके हुए कारी संपन हो आपकी परिशानिया दूर हो आप उत्रों तर प्रगत करें तो गुरू के नुष्खे में आज मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपका पुत्र परिशान है पढ़ाय लिखाई नहीं कर पा रहा है आपको दिक्कत हो रहे तो क्या करें कि उसके हाथ से ठच करा करके यह हूँ या चना हन्मान जी की मंदिर में दान करा दें सवा किलो आप देखेंगे कि उसके में काफी अंतर आएगा अगर आपके घर में पुत्र है या पुत्री है साधी योग्य हो गया साधी नहीं हो रही है तो उनको क्या करना है कि आप उनकी उसमें क्या करें कि देव गुरू ब्रहस्पत की आरादना करें ओम, ग्राम, ग्रीम, ग्रौम, सह, गुरुए नमा इस मंतर का कमस्का में एक माला तिन माला आप जब कराईए आप देखेंगे कि साधी विवाम जो परिसानी आ रही है दूर हो जाएंगे और किसी सुहागन महिला को पीले एक बना ले जे पोटली और उसमें सुहाग ये बस तू दान कर दें तो देखा जाते हैं ये काफी अच्छा रहेगा इस आपके समचाओं का समाधान होगा केरियर वाइज बहुत अच्छा है केरियर को बनाने के लिए आप क्या करें के ब्रहस्पत्वार के दिन खीचडी बनावें और मंदिर में दान कर दीजे तो है तो छोटे छोटे उपाय लेकिन बहुत कारकर उपाय अगरे करते हैं ताब के लिए फाइदे मंदिर भागी गुरू कारकरम में बस आज इतना ही फिर हम आप से कालिसिस मैसी वक्त मिलेंगे तब तक कि लिए आप मुझे दीजे इजाज़त आप देखते रहे निवजी स्टेट उत्तर परदेश सुत्राखण नमस्कार